कब है utpanna ekadashi, जाने व्रत की विधि, paran, महत्व और katha. हिंदू धर्म में सभी ekadashi व्रत का बहुत महत्व माना गया है। वर्ष भर में 24 एकादशियां आती है, लेकिन जब अधिक मास आता है तो कुल मिलाकर ekadashi की संख्या 26 हो जाती है। मान्यतानुसार हर साल मार्गशीर्ष मास में कृष्ण पक्ष की ekadashi तिथि को utpanna ekadashi व्रत रखा जाता है। इस बार utpanna ekadashi व्रत 8 दिसंबर 2023 दिन शुक्रवार को रखा जाएगा। महत्व: इस दिन भगवान श्री विष्णु की पूजा की जाती है। मान्यतानुसार मार्गशीर्ष कृष्ण ekadashi के पहले दिन यानी दशमी तिथि से ही इस व्रत की तैयारी की जाती है। इस दिन चावल और मसूर दाल का सेवन नहीं किया जाता है। इस दिन सिर्फ दिन के वक्त ही सात्विक आहार करने की मान्यता है। अत्यंत निष्ठापूर्वक इस ekadashi का व्रत करने से कई व्रत उपवास से अनंत गुना पुण्य मिलता है और जो भक्त utpanna ekadashi का व्रत करता है उसे हजारों यज्ञों के बराबर पुण्य प्राप्त होता है। ऐसा इस ekadashi का महत्व माना गया है। इस वर्ष को utpanna ekadashi व्रत 8 दिसंबर को किया जाएगा। आइए जानें व्रत पूजन विधि, paran समय और katha के बारे में। पूजा विधि। utpanna ekadashi पूजा विधि। utpanna ekadashi का व्रत यदि आप रखना चाहते हैं कि दशमी की रात्रि से ही आपको भोजन का त्याग करना होगा। दो दूसरे दिन प्रात काल उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर व्रत का संकल्प लेना होगा। तीन संकल्प के बाद पुष्प, जल, धूप, दीप, अक्षत आदि से भगवान विष्णु का विधिवत रूप से पूजन करें और आरती उतारें। चार इसके बाद उन्हें केवल फलों का ही भोग लगाएं। पाँच इसके साथ ही समय समय पर भगवान विष्णु का सुमिरन करना चाहिए। छह शाम को श्रीहरि विष्णु की संध्या पूजा करें और भोग लगाएं। सात रात्रि में पूजन के बाद जागरण करें। आठ अगले दिन द्वादशी को विधिवत रूप से paran से पहले किसी ब्राह्मण को भोजन कराएं तथा दान दक्षिणा दें। नौ तत्पश्चात ही स्वयं paran अथवा भोजन करें। दस इस दिन अपने सामर्थ्य के अनुसार गरीबों को अन्न, पका हुआ भोजन और वस्त्र तथा दक्षिणा दान स्वरूप दें। utpanna ekadashi की katha. इस संबंध में पौराणिक katha के अनुसार सतयुग में मुर नाम का दैत्य उत्पन्न हुआ। वह बड़ा बलवान और भयानक था। उस प्रचंड दैत्य ने इंद्र, आदित्य, वसु, वायु, अग्नि आदि सभी देवताओं को पराजित करके भगा दिया। तब इंद्र सहित सभी देवताओं ने भयभीत होकर भगवान शिव से सारा वृत्तांत कहा और बोले, हे कैलाशपति, मुर दैत्य से भयभीत होकर सब देवता मृत्युलोक में फिर रहे हैं।
तब भगवान शिव ने कहा, हे देवताओं, तीनों लोकों के स्वामी, भक्तों के दुख खोण का नाश करने वाले भगवान विष्णु की शरण में जाओ। वे ही तुम्हारे दुखों को दूर कर सकते हैं। शिव जी के ऐसे वचन सुनकर सभी देवता क्षीरसागर में पहुंचे। वहां भगवान को शयन करते देख हाथ जोड़कर उनकी स्तुति करने लगे कि हे देवताओं द्वारा स्तुति करने योग्य प्रभु, आपको बारंबार नमस्कार है। देवताओं की रक्षा करने वाले मधुसूदन, आपको नमस्कार है। आप हमारी रक्षा करें। दैत्यों से भयभीत होकर हम सब आपकी शरण में आए हैं। आप इस संसार के कर्ता, माता पिता, उत्पत्ति और पालनकर्ता और संहार करने वाले हैं। सबको शांति प्रदान करने वाले हैं। आकाश और पाताल भी आप ही हैं। सबके पितामह ब्रह्मा, सूर्य, चंद्र, अग्नि, सामग्री, होम, आहुति, मंत्र, तंत्र, जप, यजमान, यज्ञ, कर्म कर्ता, भोक्ता भी आप ही हैं। आप सर्वव्यापक हैं। आपके सिवा तीनों लोकों में चर तथा अचर कुछ भी नहीं है। हे भगवन, दैत्यों ने हमको जीतकर स्वर्ग से भ्रष्ट कर दिया है और हम सब देवता इधर-उधर भागे भागे फिर रहे हैं। आप उन दैत्यों से हम सबकी रक्षा करें। इंद्र के ऐसे वचन सुनकर भगवान विष्णु कहने लगे कि हे इंद्र, ऐसा मायावी दैत्य कौन है जिसने सब देवताओं को जीत लिया है? उसका नाम क्या है? उसमें कितना बल है और किसके आश्रय में है तथा उसका स्थान कहाँ है? यह सब मुझसे कहो। भगवान के ऐसे वचन सुनकर इंद्र बोले, भगवान, प्राचीन समय में एक नाड़ीजंघ नामक राक्षस था। उसके महापराक्रमी और लोकविख्यात मुर नाम का एक पुत्र हुआ। उसकी चंद्रावती नाम की नगरी है। उसी ने सब देवताओं को स्वर्ग से निकालकर वहां अपना अधिकार जमा लिया है। उसने इंद्र, अग्नि, वरुण, यम, वायु, ईश, चंद्रमा, नैऋत आदि सबके स्थान पर अधिकार कर लिया है। सूर्य बनकर स्वयं ही प्रकाश करता है, स्वयं ही मेघ बन बैठा है और सबसे अजेय है। हे असुर निकंदन, उस दुष्ट को मारकर देवताओं को अजेय बनाइए। यह वचन सुनकर भगवान ने कहा, हे देवताओं, मैं शीघ्र ही उसका संहार करूंगा। तुम चंद्रावती नगरी जाओ। इस प्रकार कहकर भगवान सहित सभी देवताओं ने चंद्रावती नगरी की ओर प्रस्थान किया। उस समय दैत्य मुर सेना सहित युद्ध भूमि में गरज रहा था। उसकी भयानक गर्जना सुनकर सभी देवता भय के मारे चारों दिशाओं में भागने लगे।
जब स्वयं भगवान रणभूमि में आए तो दैत्य उन पर भी अस्त्र, शस्त्र, आयुध लेकर दौड़े। भगवान ने उन्हें सर्प के समान अपने बाणों से बींध डाला। बहुत से दैत्य मारे गए, केवल मुर बचा रहा। वह अविचल भाव से भगवान के साथ युद्ध करता रहा। भगवान जो जो भी तीक्ष्ण बाण चलाते वह उसके लिए पुष्प सिद्ध होता। उसका शरीर छिन्न भिन्न हो गया, किंतु वह लगातार युद्ध करता रहा। दोनों के बीच मल्लयुद्ध भी हुआ। दस हजार वर्ष तक उनका युद्ध चलता रहा, किंतु मुर नहीं हारा। थककर भगवान बद्रिकाश्रम चले गए। वहां हेमवती नामक सुंदर गुफा थी, उसमें विश्राम करने के लिए भगवान उसके अंदर प्रवेश कर गए। यह गुफा बारह योजन लंबी थी और उसका एक ही द्वार था। विष्णु भगवान वहां योगनिद्रा की गोद में सो गए। मुर भी पीछे पीछे आ गया और भगवान को सोया देखकर मारने को उद्यत हुआ। तभी भगवान के शरीर से उज्ज्वल कांतिमय रूप वाली देवी प्रकट हुई। देवी ने राक्षस मुर को ललकारा, युद्ध किया और उसे तत्काल मौत के घाट उतार दिया। श्री हरि जब योगनिद्रा की गोद से उठे तो सब बातों को जानकर उस देवी से कहा कि आपका जन्म ekadashi के दिन हुआ है, अत आप utpanna ekadashi के नाम से पूजित होंगी। आपके भक्त वही होंगे जो मेरे भक्त हैं। utpanna ekadashi paran का शुभ समय इस बार utpanna ekadashi व्रत शुक्रवार आठ दिसंबर 2023 को रखा जाएगा। paran या व्रत तोड़ने का समय 9 दिसंबर 2023 शनिवार को पाँच बजकर एक मिनट ए एम से सात बजकर तैंतीस मिनट ए एम तक रहेगा। paran तिथि पर द्वादशी समापन का समय दस बजकर तैंतालीस मिनट पी एम पर रहेगा।